स्वागत है दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल में मैं आपका दोस्ति मानिशू भांचाल आज आपको बता हुआ कि आप किसी भी कंटेंट को कैसे गूगल क्रोम से कोपी कर सकते हैं दोस्तों सबसे बहले आप अपने गूगल क्रोम को अपनी कीजिए मैंने एक ऐसल расп-able開ड़ावईद राफ के नहीं हो सकता है आप कितनी कौशिश कर देंजिए लेकिन मैं आपको ये country कोपी करने के लिए कुछ एक आपस बताना चाहूँगा जो आप इस content को को कौपी कर सकते है तो ऊिये दोस्तों जानते आना है सबसे पहले आपको एक new tab open करना आ mm इस जिताए ड पर आएंटर करेंगे आपको यहां पर लिखना है JAWA SC R आरही Javascript Switcher स्विट यह है आपेद्टर करेंगे आपका जावस्रे खोलेगा Javascript यह सबस्हें उपर वाला Javascript है यहां पर मैंनेadded to Chrome किया हुआ है सब्सक्राओर आपको आटेट offering करना है जैसे आप Add it to Chrome करेंगे, आपका automatic यह extension यहाँ पर add हो जाएगा जैसे आप यह extension add होगा, extension को add करने वाद यहाँ पर green tool का show होगा इसका मतलब यह अभी आपकी copyright website पर है, यह आपको copyright का highlight show करता है कि यह website अभी copyright है, आप इसको copy नहीं कर सकते हैं, यह content protected है लेकिन content को copy करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले इस पर click कीए जैसे ही यह red show होगा, इसका मतलब है, यह JavaScript अनेबल हो चुका है यानि कि Java ने इसका protection वो हटा गिया है, आप देखे दोस्तों, आप इसको select भी कर सकते हैं और यहां से तरके copy भी कर सकते हैं, मैं आपको paste भी करके दिखा देखा देखें, देखिए word file, word file को जैसे आप open करेंगे, यह control, control भी आपका internet copy होगे, तो दोस्तों, ऐसी एक वीडियो के साथ में एक बद फिर आडिज होगा, तब तक कि धन्यवाब बस्तों